हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। आज अपन समझेंगे कि अगर मुझे swing trading करना शुरू करना है, जी हाँ बिल्कुल, मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग swing trading करना शुरू करने वाले हैं तो आपको कहां से शुरू करना चाहिए। और आपको जैसा कि सामने टाइटल दिखाई दे रहा है swing trading ऑन ईटीएफ, तो आपको यहीं से जवाब मिल चुका है आपके पहले क्वेश्चन का कि अगर आप swing trading को स्टार्ट करना चाहते हैं, start swing, if you want to start swing, तो अपने को कहां जाना चाहिए। सबसे पहले अपने को इसको जाके पकड़ना चाहिए कि तू मेरा भाई है, तेरे को मेरी मदद करनी पड़ेगी मार्केट में पैसा कमाने के लिए। और मैं बता देता हूँ, ये बोलेगा कि इतना बढ़िया व्यक्ति है, ये आपको ऑटोमेटिकली पैसा देना पसंद करेगा, क्योंकि ये एक आदमी नहीं है, मतलब यहाँ पर कोई एक स्पेसिफिक कंपनी नहीं है, यहाँ पे ग्रुप ऑफ कंपनीज है। तो जो वो ग्रुप ऑफ कंपनीज है, उन ग्रुप ऑफ कंपनीज में भी स्पेसिफिक जो है फंड्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। ऐसे में ईटीएफ से स्विंग करना बहुत ही ईजी हो जाता है और आप लोग यहाँ पर चाहे उतना पैसा लगा करके ईटीएफ में स्विंग कर सकते हैं विदाउट पैनिक। आपको पैनिक कब होगा? जब मार्केट में बड़े क्रैशेस आएंगे। अगर बड़े क्रैश नहीं आ रहे हैं, छोटा मोटा फॉल आ रहा है और आप ईटीएफ खरीद ले रहे हो, मार्केट घूम के ऊपर चलेगा, आपको पैसा दे देगा। इसलिए ETF one of the safest instrument होता है स्विंग ट्रेड करने के लिए। अब ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो मार्केट में नया नया आया है, उसको आए हुए सिर्फ दो दिन हुआ है, तीन दिन हुआ है, पांच दिन हुआ है, दो महीना हुआ है, दो महीने के अंदर में अगर वो प्रॉफिटेबल निकल गया तो क्या बात होगी? ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। आप देखोगे आदमी पता है कहां जाके कूदता है, वो सीधा जाता है ऑप्शन पे। और मैं हमेशा मना करता हूं कि ऑप्शन करना है, ऑप्शन करना है, पर जब हमारा ईटीएफ का पोर्टफोलियो पांच लाख का होगा, दो लाख का होगा, तो इसको प्लेज करके ऑप्शन करना है। इसको हम प्लेज करेंगे, इसके प्लेज करने से जो हमको मार्जिन आएगा उस मार्जिन से हम ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे, पर पहले हमारा पोर्टफोलियो बड़ा बनाएंगे। आदमी क्या गलती करेगा, ऑप्शन ट्रेडिंग करने को आएगा, दस हजार रुपये लगाएगा, निपटा देगा, फिर दस हजार लगाएगा, निपटा देगा। ऐसे करते करते उसे पता नहीं चलेगा वो कब एन नंबर ऑफ टाइम्स ऐसा करेगा और अपनी ईटीएफ की बनाई हुई रकम को वो खत्म करने वाला है। तो ये गलती हमको नहीं करनी है। अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो गलती से भी नुकसान करने से पहले मिल गई है तो ये बहुत अच्छी बात है, उसको गलती ना समझ करके उसको प्लस पॉइंट समझें और बिल्कुल इस प्रकार से ईटीएफ पर swing trading पर ध्यान दें। अब किस प्रकार से उसके बारे में चर्चा करते हैं, ध्यान से देखते जाइएगा। यहां पर अगर मैं swing trading की बात कर रहा हूं तो आप लोगों को पता है अभी हाल, अगर हाल फिलहाल में हम इंडिया के मार्केट की बात करें तो क्या स्थिति आप देखो कि कुछ इस हिसाब से मार्केट कंटिन्यूअसली रैली कर रहा है। अब ऐसे में मैं कहां पर जाके ईटीएफ बाय करूं? देखिए, जब मार्केट यहां पर था, क्या आपको यह पता था कि मार्केट यहां से नीचे जाएगा कि ऊपर? नहीं पता था। आप तो तब मार्केट के बारे में जानते भी नहीं थे। जब मार्केट यहां पे था तब आपको पता था कि यहां से मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे? नहीं पता था। क्यों? क्योंकि आप तब मार्केट के बारे में नहीं जानते थे। तो उस वक्त जब आपके जानने नहीं जानने से ये फर्क नहीं पड़ा कि मार्केट को ऊपर जाना है कि नीचे, क्योंकि वो तब भी बहुत ऊपर था। अगर आप कभी भी मार्केट को देखोगे आपको हमेशा नीचे से वो ऊपर ही दिखेगा। और अगर आप क्रैश का इंतजार करोगे तो आपको आना पड़ेगा तीन चार साल पांच साल में एक बार। तो हम ऐसा तो कर नहीं सकते कि हम मार्केट में आ जाएं तो अब आज ना आकर के पांच साल बाद आए। तो जहां पर मार्केट अवेलेबल है हमें वहीं से ही काम करना शुरू करना पड़ेगा। अगर आज की तारीख में मुझे मार्केट यहाँ पर अवेलेबल है तो मुझे बस थोड़ा सा सूझबूझता ये रखनी है कि मैं बस उसी दिन ना खरीदूं जिस दिन मार्केट अपना लाइफ टाइम हाई बनाए। थोड़ा सा वेट करना है लाइफ टाइम हाई बनाने के दो तीन दिन बाद अगर मार्केट नीचे को आएगा तो नीचे को आने के बाद यहां पर मैं अपनी पोजीशंस को एंटर कर सकता हूं।
बस इतने ध्यान से मुझे वर्किंग करना है। अब swing trading क्या होता है ये मैं ऑलरेडी बहुत से बता चुका हूं, पर जब हम swing trading ऑन ईटीएफ पे बात कर रहे हैं और बेसिक लोगों के लिए बात कर रहे हैं, बिल्कुल जिनको कुछ जानकारी नहीं है उनके हिसाब से चर्चा कर रहे हैं, तो मैं एक बार swing trading के बारे में बताता हूँ। swing trading आपको ये बोलता है कि आप अपना मोटा पैसा लेके आओ। मोटा पैसा मतलब क्या होता है? एग्जाम्पल के तौर पर मैं बात करता हूं कि आपके पास 10 लाख रुपए, कितने रुपए हैं? 10 लाख। तो 10 लाख में से 2.5 लाख रुपए अगर आप किसी एक ही इंस्ट्रूमेंट में लगा दे रहे हो तो हम इसे कह रहे हैं मोटा स्विंग करना। मतलब आपने अपने कैपिटल का अगर 25% या उससे ज्यादा किसी भी इक्विटी में लगा दिया, किसी भी ईटीएफ में लगा दिया है, तो आप एक तगड़ा स्विंग कर रहे हो। अब स्विंग करना क्या है? स्विंग करने का मतलब यह है कि मार्केट ने यहां से लगा के यहां तक जाना है, पर मार्केट कुछ इस हिसाब से जाता है, ऐसे चलता है मार्केट। तो आपको क्या करना है, ये जो जितनी बार मार्केट ने ये स्विंग बनाया ना, ये जो स्विंग बनाया है और ये वाला स्विंग, तो मेरे को ऐसे पॉइंट पे कैच करना है कि यहां मैंने खरीदा, यहां मैंने खरीदा, यहां मैंने खरीदा और मैंने उसे एक्यूमुलेट किया थ्रू आउट द ड्यूरेशन, और उसके बाद ये एक्यूमुलेशन के बाद जब ऊपर चला तो मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया। इसे कहते हैं हम स्विंग। अब स्विंग की पोजीशंस कितनी लंबी हो सकती है, अगला डाउट, इसका जवाब देता हूं। स्विंग की पोजीशन आपकी 2 दिन से लगा करके और 2 महीने तक जा सकती है। कुछ लोगों की इससे भी ज्यादा चली जाएगी क्योंकि उनका अकाउंट कायम में चला जाएगा नुकसान में। पर क्या वो नुकसान बुक कर रहे हैं, यही सबसे बड़ी बात है। अगर आप लोगों ने अपना नुकसान बुक कर लिया है और वो भी ईटीएफ में बुक कर लिया है, इसका मतलब आपने थोड़ी सी गड़बड़ी कर दी है या आपने एंट्री थोड़ी सी मिसमैच कर दी है या आपने इतना बड़ा फंड लगा दिया जिसकी जरूरत आपको एकदम आ चुकी है। तो ये 2-3 कारणों से ही आपका यहाँ पे लॉस बुक होगा। अदरवाइज आप देखोगे अगर आप लंबे सिनेरियो के लिए ईटीएफ में इन्वेस्टेड हो जाओगे, जहां पे आप लोग अपने ड्यूरेशन को बढ़ा करके 2 महीने से 10 महीने या फिर 1 साल कर दोगे, आप देखोगे कि प्रॉफिटेबल होने की संभावना उतनी बढ़ती चली जाएगी। सवाल आ जाता है कि ऐसा क्यों? देखिए, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जिस ईटीएफ में हम investment कर रहे होते हैं उसके पास होती है बहुत सारी कंपनीज, किसी में 30 होगी, किसी में 50 होगी, किसी में 100 होगी, डिपेंडिंग अपॉन कि वो कौन सी कंपनीज का ईटीएफ है। अगर वो प्राइवेट बैंक का ईटीएफ है तो हो सकता है वहां पर आरटीओ, अगर वो बैंक बीज है तो उसमें हो सकता है 12 हो। तो ऐसे आपको अलग-अलग समय पर अलग-अलग ईटीएफ के अलग-अलग स्टॉक्स मिल जाएंगे। उन स्टॉक्स में होता है परसेंटेज वाइज वेटेज। अच्छे स्टॉक से लगा करके जो स्मॉल कैप के स्टॉक्स है उसमें कम वेटेज होता है और जो अच्छे स्टॉक्स है उनमें ज्यादा वेटेज होता है। तो अब फंड मैनेजर क्या करता है, फंड मैनेजर उन ईटीएफ को इस हिसाब से प्लान करता है कि इधर आपने अपने 10,000 रुपए डाले, अगले दिन उठा करके फंड मैनेजर ने क्या करा, उसी फंड को स्टॉक वाइज डिस्ट्रीब्यूट कर दिया उन स्टॉक्स में। तो ऐसे में आप क्या कर रहे हो, आप बेसिकली जाके स्टॉक्स को परचेस कर रहे हो कितना ड्यूरेशन के लिए, अपने समय डिसाइड करके कि जहां पर मुझे 5% का रिटर्न आ जाएगा मैं इस ईटीएफ को बेच दूंगा। इसका मतलब जितने स्टॉक्स में मैंने पैसा लगाया था या जितने स्टॉक्स में मेरे फंड मैनेजर ने मेरे द्वारा पैसा लगाया था वो सारे स्टॉक्स में एक साथ खाली कर दूंगा। बस इतना होता है ईटीएफ पे स्विंग करना। स्विंग करने का मतलब क्या है? स्विंग करने का मतलब यह है कि मेरे को बस एक मोमेंटम चाहिए, जो stock मेरा ऐसा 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 चल रहा है या जो ईटीएफ मेरा ऐसा चल रहा है, उस ईटीएफ में यहां से लगा करके यहां तक की जो रैली जानी है मुझे ये रैली को पकड़ना है।
इस रैली को पकड़ करके मुझे जो प्रॉफिट जनरेट करना है वही मैं क्या बोलूंगा, ये मेरे स्विंग का प्रॉफिट है। अब पकड़ेंगे कैसे? मैं आपको इसके लिए हमेशा मेथड बताता हूं कि आपको कभी भी जल्दबाजी करके चढ़ना नहीं है, आपको फोमो में नहीं जाना है कि अरे ये तो इतना भाग रहा है, मैं इसको पकड़ लेता तो कितना अच्छा होता। जहां आपने ये वाले कॉन्सेप्ट से जाके बाइंग करी आप फंस गए। हमें ऐसा नहीं करना है, हमें बच के चलना है। क्या ध्यान रखना है कि मार्केट अगर यहां से यहां जा रहा है तो मेरे को ये पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि ये यहां पहुंच गया, चलो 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 चलो। नहीं, अगर मुझे दिख रहा है कि इसे आज पकड़ सकता हूं तो मैं पकड़ूंगा तभी जब वो लाल कैंडल बनाएगा। जब तक वो रेड कैंडल नहीं बनाएगा मैं उसे नहीं पकड़ूंगा। एग्जाम्पल के तौर पे जब मैं निफ्टी बीस की आपसे बात कर रहा था, इसके पहले वाली वीडियोस में जब मैंने निफ्टी बीस की चर्चा करी थी तो उसमें मैंने आपसे क्या कहा था कि आपको अगर ये डर लग रहा है कि निफ्टी बीस यहाँ से इतना भाग रहा है, कहीं मेरे से छूट गया तो छूट गया तो पैनिक करने की जरूरत नहीं है, आपको दोबारा अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और लो आ गई अपॉर्चुनिटी। क्या कंडीशन बनी, ऊपर में 279 जाने के बाद ये नीचे में कितना आ गया 269, तो हमें 10 पॉइंट नीचे मिल रहा है। क्या ये लेना ठीक है? डिपेंड करता है कि हम कैसे पैसा लगाना जानते हैं। अगर मैं एक लाख रुपए लगा सकता हूं और मैं ये मेरी वन टेंथ खरीदी कर रहा हूं तो बिल्कुल पैसा डालना चाहिए। अगर आप एक लाख रुपए लगा सकते हो और आप एक लाख रुपए पूरे लगाना चाहते हो तो गलती कर रहे हो। तो यहाँ पे स्विंग कैसे करना है मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे देखिए, इसी चार्ट के थ्रू हम समझेंगे कि हमें स्विंग कैसे करना है। सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पर प्राइस के इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है। इंपॉर्टेंट लेवल से मतलब मैं बात करूं तो एक तो मुझे ये सामने के सामने ही दिखाई देता है, जहां पे अभी प्राइस होल्ड करी है वो आता है 268। आगे की तरफ चर्चा करते हैं। नीचे जहां पर प्राइस इसको क्रॉस नहीं कर पा रहा तो उस वाले जोन पे अगर हम आए तो ये आ जाता है 252। बस यही मेरा जोन है। अब आपका सवाल आएगा इसके नीचे अगर मार्केट टूटते चले जा रहा है तो घुसता चला गया तो देखिए वो घुसा तो फिर आपके अकेले के लिए नहीं घुसा, मार्केट नीचे गया है तो इस ईटीएफ में सारे इन्वेस्टर्स का क्या हुआ है, फंड लगा हुआ है और सारे etfs जितने भी etfs हैं, जितने भी मार्केट में ट्रेड हो रहे हैं, ओवरऑल ब्रॉड सिनेरियो में मार्केट नीचे गया है। तो जो भी नेट बायर हैं फंसे तो सारे हैं। तो हमें पैसा उतना लगाना है जितना हम अगर गलत हो जाए तो we can block our fund. अगर मैं गड़बड़ आ गया, मार्केट यहाँ पे मैंने बाय करा, मुझे दिख रहा था ये जोन बनेगा, थोड़ा बहुत यहाँ आने पर मैंने कितने पे खरीद लिया, 264 पे और खरीद लिया, तो 20,000 यहाँ डाल दिए, यहाँ आया 20,000 यहाँ डाल दिए। अब ऐसे में यहाँ नीचे आकर के दोबारा से ऊपर चलने लगा तो मेरा क्या हो गया, काम हो गया। जिस स्विंग के लिए मैंने पकड़ा था यहाँ पे चालीस हजार रुपए डाल के अगर मैंने 288, 284 पे छोड़ा, मतलब मैंने अच्छा परसेंटेज रिटर्न बना लिया। तो यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं बनती है। अब आगे की तरफ समझते हैं। अगर यहां से ये कंटिन्यूस नीचे गया और 252 तक आया तो क्या होने वाला है, 252 तक में मेरा पूरा एक लाख रुपए लग जाने वाला है जो मुझे लगाना था। क्लियर? अब मेरा पूरा एक लाख रुपए लग गया। अब अगर यहां से घूम के चला और वापस से 276 भी आ गया तो और बड़ा पैसा बना और मजा आया, और 288 चला गया, 284 चला गया तो, तो क्या बात, इस वाली कंडीशन से भी बेटर कंडीशन इस वाले स्विंग की हो गई, तो हमने स्विंग पकड़ लिया। जो मैं आपसे बोल रहा था कि मार्केट ऐसे करके ऐसा चलता है, तो अगर ये ऐसा वाला सीन निकला और यहां से घूम के ऐसा चला तो मेरा काम हो जाएगा, यहां तक भी ठीक है। पर अब यहां जाकर के एक डाउट निकल करके आता है, क्या अगर मार्केट यहां से और नीचे चला गया तो कैसे चले जाएगा, देखते हैं।
अगर मार्केट यहां कहीं आ गया तो 240 आ गया तो अब तो मैं फंस गया, क्योंकि मेरी मैक्सिमम बाइंग तो यहीं पे हो गई थी 252 पे। अब मैं क्या करूं? कुछ मत करो, क्योंकि हमने ये स्विंग के लिए लिया था इसलिए हमने मैक्सिमम कैपिटल हमारी ऊपर में इनपुट करी थी। पर जब आपका एक स्पेसिफिक लेवल निकल जाए, आपको एक स्पेसिफिक लेवल देखना पड़ेगा कि इसके नीचे जो है मैं एग्रेसिव बाइंग रोक दूंगा, तो आपको क्या करना है, वहां पर जाकर के अपने लिए एक रूल सेट करना है कि अब जो है मैं इसे स्विंग से Investment कंसिडर कर रहा हूं। क्या कंसिडर कर रहा हूं? क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? क्या ये सिद्धांत सही है? सबसे पहले अपन ये समझते हैं। देखिए, अगर कोई सी चीज नीचे घुस रही है और मैं उसे स्विंग काट के Investment बोल रहा हूं, तो मैं ट्रेडिशनल फॉर्म को फॉलो कर रहा हूं जो कि 99% लोगों ने ऑलरेडी करते हैं। बस मैं ये चाहता हूं कि मैं कहां पर ऐसा करूं, दुनिया की सबसे सेफेस्ट जगह पर, या कम से कम ये बोल लूं कि भारत की सबसे सेफेस्ट जगह पर मैं ऐसा करूं, या फिर सबसे सेफेस्ट बैंक पर, या फिर सबसे अच्छे स्टॉक्स के ईटीएफ पर, या फिर सबसे अच्छे प्राइवेट बैंक के स्टॉक्स के ईटीएफ पर, या फिर क्यों ना ऐसा गोल्ड पे कर दिया जाए, क्यों ना ऐसा सिल्वर पे कर दिया जाए। तो ऐसे किसी ईटीएफ पर जाकर के आपको ऐसा करना है। अगर आप ये सोचोगे कि मैं किसी stock पर, इंडिविजुअल stock पर ऐसा कर लूं और उस पर मैं Investment करता चला जाऊं, करता चला जाऊं और वो नीचे घुसता चला जाए, घुसता चला जाए, तो वो फंसने का काम होगा। हमें यहां पर ऐसी गलती इसके साथ नहीं करनी है। यहां पर तो मुझे मेरा स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा। स्टॉप लॉस कहां नहीं लेने की आवश्यकता है, मेरा मानना ईटीएफ में लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वहां पे हमें अल्टीमेटली ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। पैनिक नहीं करना है, घबराना नहीं है, पैसा उतना डालना है जितना हम झेल सकें। पहले हमने 1 लाख रुपए डाला, वो स्विंग कैच करने के लिए था कि वहां पे हम चाहते थे 10% 15% निकल जाए तो 15,000 रुपए बन जाएगा। नहीं बना, कोई बात नहीं। अगर प्राइस कंटिन्यूस नीचे की तरफ ड्रैग करेगी तो मैं उसे Investment कंसिडर करके एक रूल बनाऊंगा कि जब भी ये आधा परसेंट से गिरेगा तो मैं कुछ छोटी मोटी बाइंग करूंगा, या फिर हर महीने की 10 तारीख को मेरे को निफ्टी 20 कम से कम 2000 रुपए की खरीदनी है, कम से कम 5000 रुपए खरीदनी है, और ऐसे कर करके जो मेरा 1 लाख रुपए का पोर्टफोलियो है इसे 10 लाख रुपए तक ले जाना है। अब क्या निफ्टी 20 ही करना जरूरी है? बिल्कुल भी नहीं। आप चाहो तो निफ्टी 20 से कनेक्टेड अलग जो बहुत सारे ETFs होते हैं, जैसे मोम 30 हो गया या अदर भी ETFs हैं, उसमें फंड का Investment कर सकते हैं। फिर क्या कंडीशन बनेगी, जब नीचे से ओवरऑल ब्रॉड सिनेरियो में मार्केट ऊपर की तरफ चलेगा तो और बड़ी वेल्थ यहाँ पे बनती नजर आएगी। अब कंडीशन क्या बनी कि आप जो 1 लाख रुपए में कमाना चाहते थे वो आपने बाहर से पैसा कमा के इसमें लगा के लगभग लगभग 5-7 लाख रुपए बनाया। पर अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग का थोड़ा बहुत नॉलेज है, और अगर नहीं है तो आप इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप हमें फॉलो कीजिएगा, आपको ऑप्शन ट्रेडिंग का भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर नॉलेज मिल जाएगा। कंडीशन क्या बोली मैंने आपको, अब ये जो आपका फंड इकट्ठा होते चले जा रहा है, आप कर देना इसे प्लेज, और इससे अगर के जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग करोगे आप देखोगे कि हाँ यहाँ पर गजब का कॉन्सेप्ट बन रहा है। और अब मैं जो रोज ईटीएफ खरीदने थे, जो मुझे महीने की 10 तारीख को आके ईटीएफ खरीदने थे, जो मुझे महीने की 20 तारीख को आके ईटीएफ खरीदने थे, उसका पैसा खुद इसकी प्लेजिंग के मार्जिन से ऑप्शन ट्रेडिंग से मैं बनाता हूं। एक दिन में हो जाएगा क्या? नहीं होगा। इस चीज का विशेष ध्यान रखना। जब हम सिस्टमेटिक वे में काम करेंगे तब जाके ऐसा कर पाएंगे और इट टेक्स टाइम, आपको टाइम देना पड़ेगा, लगभग लगभग साल दो साल का समय देना पड़ेगा, तब जाके आप ऑप्शन से पैसा बना पाएंगे। अब यहाँ पर ये तो जो कॉन्सेप्ट था ये मैंने बताया कि जब आप फंस गए तो, अगर आप नहीं फंसे, मार्केट कंटिन्यूसली और ऊपर चलता चला गया तो, तो पैसा बन ही रहा है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मैंने आपको वर्स्ट केस सिनेरियो बताया है, हम प्लानिंग करते हैं वर्स्ट की, so that we can go for the best. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना Demat Account ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।